तो गवर्नमेंट की एक ऐसी स्कीम जिसमें आपको हर मंथ नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये की रेगुलर इनकम होगी, ये है M I S monthly income scheme. नाम से ही समझ में आ रहा है और इसको Post Office द्वारा चलाया जा रहा है। इसमें आपको एक साथ पैसे जमा करने हैं और आपको फिर वो मंथली बेसिस पे जो उसका इंटरेस्ट होगा वो मंथली बेसिस पे आपको आपके अकाउंट में मिलता रहेगा। वो एक रेगुलर इनकम जैसी हो जाती है, जैसे किसी के पास एक साथ पैसे आ गए, अब उनको इन्वेस्ट करना है तो नहीं समझ में आ रहा और आपको मंथली खर्च के लिए भी कुछ पैसे चाहिए तो आप MIS में इन्वेस्ट कर सकते हो। इसमें आपके पैसे भी बचे रहेंगे, साथ में आपको खर्च के लिए पैसे मिलते रहेंगे। तो इसकी क्या टर्म एंड कंडीशन है वो सब मैं आपको बता देती हूँ। तो इसमें आपको ज्वाइंट अकाउंट ओपन करना होगा, ज्वाइंट MIS ओपन करना होगा। तो ज्वाइंट में आप 15 लैक्स मैक्सिमम जमा कर सकते हो और मिनिमम एक हज़ार रुपये है और मैक्सिमम 15 लैक्स रुपीज़ है। तो जब आप 15 लाख रुपए जमा करते हो तो आपको मंथली नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये मिलते हैं, जो कि 7.4% होता है, जो कि काफ़ी अच्छा है। और आप इसमें इंडिविजुअल MIS भी ओपन कर सकते हो। तो अगर आप इंडिविजुअल MIS ओपन करते हो तो आप मैक्सिमम 9 लाख रुपए जमा कर सकते हो। तो इसमें आपको पाँच हज़ार पाँच सौ पचास रुपये पर मंथ के इनकम के हिसाब से मिलेगा। तो जो इसमें है इंडिविजुअल अकाउंट ओपन कर सकता है, ज्वाइंट अकाउंट ओपन कर सकते हैं और जो माइनर है मतलब 10 ईयर प्लस हैं वो भी अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अगर आप सोचो कि मैं दो चार MIS ओपन कर दूं तो उसमें सब में मैं नौ नौ लाख रुपए जमा कर दूंगा, तो ऐसा नहीं है। आप जितने भी MIS ओपन करोगे सबको इंक्लूड करके जो अमाउंट होगा वो 9 लाख से ऊपर नहीं होना चाहिए। और अगर आपने सोचा कि जो इसका इंटरेस्ट मुझे मिल रहा है हर महीने पाँच हज़ार पाँच सौ पचास रुपये या फिर नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये, उसको मैं नहीं लेता तो उसमें भी मुझे इंटरेस्ट मिलेगा, तो ऐसा नहीं है, उसमें कुछ भी इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। और जो इंटरेस्ट मिल रहा है आपको नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये या फिर पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये, वो टैक्सेबल है, उसमें आपके टैक्स सेविंग नहीं होगा। साथ में अगर माइनर 10 ईयर प्लस का कोई बच्चा अकाउंट खोलता है तो जो उसका MIS होगा वो उसका जो अमाउंट होगा वो पेरेंट्स से अलग होगा। मतलब जो पेरेंट्स हैं वो 15 लाख रुपए इन्वेस्ट कर सकते हैं, प्लस जो 10 ईयर प्लस हैं वो भी 9 लाख रुपए तक इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये जो अमाउंट है वो 5 ईयर के लिए होता है, मतलब आप 5 साल के लिए ही MIS ओपन कर सकते हो। 5 साल के बाद जो पैसे हैं आपके, आपने जितने भी इन्वेस्ट किए थे वो सारे के सारे आपको रिटर्न हो जाते हैं। तो कैसी लगी डिटेल प्लीज़ कमेंट सेक्शन पर कमेंट करें और अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है तो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन पर कमेंट कर सकते हैं।